दोस्तो स्वाकत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में को रिप्लेस करेगा इस फाइटर जेट में बहुत सरी डवांस टेकनोलोजिस का इस्तिमाल किया जाएगा जिसमें कुछ टेकनोलोजिस एम सी फिफ जनेरेशन फाइटर एक क्राफ्ट से ली जाएंगी तो चलिए भी इस एक क्राफ्ट के बारे में डिटेल में बात करते हैं और ये भी जानते हैं कि इसे क्राफ्ट के बारे में लेटस्ट अपडेट्स कौन सी हैं तो चलिए शुरू करते हैं शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि जो भी जानकारी अभी हम आपको देने वाले हैं वो पबलिक सोर्स से ली गई है और अभी तक इसके बारे में confirmed जानकारी ADA या DRD ने रिलीज नहीं की है जब तक इसके final design के बारे में कोई update नहीं आती है तब तक इसमें से कोई भी जानकारी चेंज कर दी जा सकती है तेजिस mark 2 aircraft 17.5 ton के maximum take off weight वाला aircraft है इस aircraft में 11 hard points होने वाले हैं और इसके साथ ही इस aircraft की weapon payload capacity 7 ton की होने वाली है इस के radar के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें एक AAS radar का इस्तिमाल किया जाएगा इसमें उत्तम AAS radar का इस्तिमाल किया जाएगा उत्तम AAS radar को हमारे तेजिस fighter aircraft के लिए बनाया गया था लेकिन इसकी development में देरी होने के करन इसे तेजिस aircraft में नहीं लगाए जा सका और अभी इसे तेजिस माक 1A aircraft में लगाए जाएगा तेजिस माक 1A aircraft में अभी एक इस्राइल ए-ưởng का इस्तिमाल किया जाएगा और उस radar के साथ उत्तम AAS radar के कियीगे comparison से ऐसा पता चला है कि उत्म EASA radar इस्राइली radar से ज़्यादा बहतर होने वाला है उसी उत्म EASA radar का इस aircraft में इस्तिमाल किया जाएगा इस aircraft में General Electric का F414 GE IN S6 Turbofan engine का इस्तिमाल किया जाएगा जिसका 58.5 KN का Dry Thrust है और 98 KN का After Burner के साथ Wet Thrust है इस engine के बारे में आपको बता दें कि इस engine का एक enhanced variant General Electric ने हमें offer किया है जो कि अभी AMCA aircraft में इस्तिमाल किया जाएगा लेकिन एसी confirmation नहीं है कि तेजस Mark II aircraft में इस enhanced engine का इस्तिमाल किया जाएगा या नहीं इस aircraft की maximum speed Mac 1.8 की होने वाली है और इसकी range तकरीबन 2500 किलोमीटर की होगी और इसकी combat range 1500 किलोमीटर के क्रीब होने वाली है इसकी service ceiling 50,000 feet तक expected है इसकी ferry range 3 additional fuel tanks के साथ 3500 किलोमीटर तक हो जाएगी तो चलिए अभी इस aircraft में लगाये जाने वाले avionics के बारे में बात करते हैं इस aircraft में एक integrated electronic warfare suite का इस्तिमाल किया जाएगा तेजस Рец reicht के लिए myavie electronic warfare suite को develop किया गया था लेकिन यह एक integrated on board electronic warfare suite था जो की a-craft के अंदर install किया जाता है लेकिन तेजस Mark 1 एक craft में इतनी जगे नहीं थी की उसमें एक unified electronic warfare suite को इस्तिमाल किया जा सके इसलिए उसमें External Electronic Warfare Ports का इस्तिमाल किया गया था लेकिन ते जिस माक 2 एक क्राफ्ट में इतनी स्पेस है कि उसमें एक Internal Electronic Warfare Suite का इस्तिमाल किया जा सकता है तो उसमें D.A.R.E. द्वरा बनाएं गए मायावी Electronic Warfare Suite का इस्तिमाल किया जाएगा इस सिस्टम के कुछ कुछ कुमपोनर्स पहले ही SU-30M के ये क्राफ्ट में इस्तिमाल किया जा चुके हैं इसका जो तरंग 2 Radar Warning Receive सिस्टम है उसे SU-30M के ये क्राफ्ट में इस्तिमाल किया जा चुका है इसके साथ ही इसमें एक Radar Warning Receive होगा एक Missile Approach Warning सिस्टम होगा एक laser warning receiver होगा और एक electronic control measure suite होगा और एक toad radar decoy होगा इसके साथ ही इस aircraft में infrared search and track system का भी इस्तिमाल किया जाएगा infrared search and track system का इस्तिमाल हमारे SU-30M के aircraft में भी इस्तिमाल किया जाता है इस system के इस्तिमाल से आप दूसरे aircraft से निकलने वाले heat signature की मदद से उन्हें aircraft को detect कर सकते हैं इस system के इस्तिमाल से आप किसी stealth aircraft को भी detect कर सकते हैं इस aircraft में किसी भी nose probe का इस्तिमाल नहीं किया जाएगा तेजस Mark 2 aircraft में एक air data probe nose की उपर नहीं लगाया जाएगा बलकि ये airframe में उस जगे पर लगाया जाएगा जहां पर dome airframe के साथ meet करता है इसके साथ ही इसमें एक retractable in flight refueling probe का भी इस्तिमाल किया जाएगा 2019 में होई Aero India शो में जिस तेजस Mark 2 aircraft के scale model को डिस्पले किया गया था उसमें एक fixed in flight refueling probe को दिखाया गया था लेकिन बाद में ऐसा confirm कर दिया गया था कि तेजस Mark 2 aircraft में एक retractable in flight refueling probe होगा इसके साथ ही ये beast mode में तकरीबन 8 beyond visual range 8 air missiles को carry कर पाएगा जानी कि ये air security configuration में एक ऐसा aircraft होगा जो कि अपने 11 hard points की उपर 8 beyond visual range 8 air missiles को carry कर पाएगा इसके साथ ही अस्तर जैसी beyond visual range 8 air missile को भी इसके wing tip की उपर लोड़ किया जा सकेगा जिसे की आम तोर पर within visual range 8 air missiles जैसे की R73 और AS RAM missile के लिए रिजर्व किया जाता है इसके साथ ही इस aircraft का जो cockpit है वो भी काफी advanced होने वाला है इसमें एक next generation head up display का इस्तिमाल किया जाएगा तेजिस mark 2 एक ऐसा aircraft होने वाला है जिसमें एक wide angle holographic head up display का इस्तिमाल किया जाएगा ये एक ऐसा सिस्टम होगा जो की बहुत सारे flight parameters को इसके साथ ही ये aircraft दूसरे missions के लिए pods और sensors को भी carry कर पाएगा जो की reconnaissance और special missions के लिए इस्तिमाल किया सकेंगे इसके साथ ही इसमें एक smart avionics architecture का इस्तिमाल किया जाएगा जिससे ये बहुत ज़्यादा high weapon flexibility वाला aircraft बन जाएगा जिससे ये अलग अलग तरें के weapons को भी integrate कर पाएगा हमारे air chief ने भी ऐसे बयान दिये हैं जिसमें उन्होंने ऐसा बताया है कि जो हमारा तेजस mark 2 aircraft है वो एक 4.5 generation aircraft तो होगा लेकिन उसमें जो avionics का और दूसरे systems का इस्तिमाल किया जाएगा वो 5th generation standard वाले होने वाले हैं इसके weapon package की अगर हम बात करें तो ये बहुत सरी advanced A2 air missiles को carry कर पाएगा जिसमें Mika missile, A.S.Ram missile और Aster missile का infrared homing variant और Aster Mark 1 missile, Aster Mark 2 missile और Aster Mark 3 missile शामिल होंगे इसके साथ ही ऐसी expectation है कि ये एक craft meteor missile को भी carry कर पाएगा क्योंकि ऐसी जानकारी थी कि MBDA ने इस बासे मना कर दिया है कि वो meteor missile को किसी भी Russian या Israeli radar के साथ integrate नहीं करेंगे ऐसी possibility थी कि अगर कोई Indian radar develop किया जाता है तो उसके साथ meteor missile को integrate कर दिया जा सकता है इसके साथ ही ये लग लग तरें की A2 surface missiles को भी carry कर पाएगा जिसमें most next generation missile भी शामिल होगी और इसके साथ ही ये root ram 1 missile को भी carry कर पाएगा root ram 1 missile एक anti radiation missile है जिसको ये aircraft carry कर पाएगा इसके साथ ही ये लग लग तरें के bombs को भी carry कर पाएगा और ये ऐसे precision guidance munition को भी carry कर पाएगा जिससे ये bala caught a strike जैसे missions को भी carry out कर पाएगा इसकी latest update के बारे में अगर हम बात करें तो ऐसी जानकारी दी गई है कि इसकी metal cutting process February 2021 के लिए schedule की गई है और जो इसे craft का पहला prototype जाने की limited series production 1 एक craft होगा वो जून 2022 को roll out कर दिया जाएगा और ये अपनी पहली flight को 2023 तक complete कर लेगा इसके लिए जो बहुत सरे components हैं वो पहले ही develop कर लिए गए हैं इसके लिए दो full mission simulators develop कर लिए गए हैं जिससे इस एक craft को उडाने वाले pilots को train किया जा सकेगा इसके साथ ही इसके लिए एक नया powerful digital flight control computer develop कर लिया गया है जो कि तेजस Mark 1A program में भी इस्तिमाल किया जाएगा इसमें इस्तिमाल किये जाने वाले तकरीबन 12 F414 engine हमें general electric से deliver कर दिये गए हैं जो कि इस aircraft में यूज किये जाएंगे ऐसी report है कि हमें तेजस Mark 2A craft के initial operational clearance standard वाले aircraft 2026 तक देखने को मिल जाएंगे और इस aircraft को final operational clearance 2028 तक मिल जाएगे जिसके बाद ये production में अंटर हो जाएंगे तो दोस्तों आज किस वीडियो में इतना है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जुरू लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग डिस वीडियो जै हैंद जै भारत